नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले अबू धाबी t10 की जो मैच है team Abu Dhabi versus Chennai Brave के बीच। इसकी टीम ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स देखने वाले मैं आपको वो मैच हाईलाइट करके दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, ये वो मैच है दोस्तों जिसके जिसकी अभी हम बात कर रहे हैं TAD versus CB के बीच। इस पर हमें क्लिक कर लेनी है और आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो क्रिएटर टीम पर क्लिक कीजिए, लेकिन मैं ऑलरेडी टेन टीम से यहाँ पे बना के रख चुका है, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाऊंगा किस किस को लेना है किसको नहीं लेना है, और आखिर में कैप्टन और वाइस कैप्टन भी आपको ज़रूर दिखाऊंगा। तो माई टीम पर क्लिक करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए माई टीम पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो जैसे कि यहाँ पे काफ़ी बड़े बड़े प्लेयर्स खेलते हैं यहाँ पे, पर यहाँ पे हम कीपिंग में आ चुके हैं दोस्तों। पी सॉल्ट पिछले कुछ मैचेस नहीं खेल रहे, राजपक्षा प्लेइंग इलेवन में बता रहे थे, पर मुझे मैंने अंदर देखा है तो यहाँ पे वो प्लेइंग इलेवन में शामिल नहीं थे। तो काफ़ी ऐसे प्लेयर्स हैं जो प्लेइंग इलेवन में पिछली मैच में नहीं खेले, लेकिन फिर भी यहाँ पे प्लेड लास्ट मैच लिखा हुआ आ रहा है। तो ये शायद ड्रीम इलेवन की तरफ से थोड़ी गड़बड़ी हुई है, लेकिन अभी हम, हम फिलहाल कीपिंग में एक ऑप्शन चूज़ कर रहे हैं एम शिरजाद को। उसके बाद बैटिंग में चलते तो बैटिंग में मैंने चार ऑप्शन चूज़ किए। पॉल स्टर्लिंग अब तक बढ़िया फॉर्म में नहीं थे, लेकिन पिछले मैच में काफ़ी ज़बरदस्त इनिंग खेली उन्होंने, तो ज़रूर हम उनके साथ जाएंगे। ए परेरा तो काफ़ी बढ़िया क्रिकेट खेल रहे हैं, हालांकि पिछले एक दो मैचेस में थोड़ा परफॉर्मेंस डाउन रहा, लेकिन का, काफ़ी कंसिस्टेंटली अच्छी बैटिंग कर रहे हो। और कॉलिन इंग्राम ने भी पिछले मैच में एक अच्छी खासी इनिंग खेली है, तो ज़रूर हम इनको भी अपने इस टीम में शामिल करेंगे। और एम डी एल की अगर बात करें तो ये तो काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, काफ़ी अच्छे क्रिकेट खेल रहे हैं, तो ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। ऑलराउंडर की अगर बात करें तो, तो हमारे पास यहाँ पे दो ही ऑप्शन है दोस्तों। लिविंगस्टोन को हमने लिया है और जे ओवरटन को इस टीम में शामिल किया है। बोपारा, शनाका और ये चैम्पर वगैरह जे जो बता रहे लास्ट प्लेड लास्ट मैच, लेकिन देखा जाए तो ये लास्ट मैच में प्लेइंग इलेवन में शामिल नहीं थे, लेकिन पता नहीं क्या गड़बड़ी हो रही है। तो अगर मेरे टेलीग्राम को आप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, ताकि मैं आपको यहाँ पे चेंजेस होते हैं तो ज़रूर आपको बता सकूँ कि क्या-क्या चेंजेस हो रहे हैं। तो चलिए बॉलिंग की अगर बात करते हो, यहाँ पे सबसे ज़्यादा ऑप्शन मैंने बॉलिंग में लिए, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन है बॉलिंग में और किसको चूज़ करना और किसको नहीं, ये काफ़ी मुश्किलें हो जाती है। तो मर्चेंट लैंग को ऑफकोर्स हम लेंगे दोस्तों। उसके बाद हमने यहाँ पे शिनवारी को लिया है दोस्तों, अच्छी खासी बॉलिंग करते हैं और साथ ही साथ बैटिंग मिलने पर बैटिंग, बैटिंग अगर आती है इनको तो ये भी बैटिंग में भी अच्छे खासे रन बना सकते हैं। उसके बाद अगर बात करते हैं तो डी ब्रिज को मैंने ले लिया है काफ़ी अच्छे है और डी वॉकर को लिया है, आप माफ़ कीजिएगा आर वॉकर को लिया है इस टीम में। तो ये चार गेंदबाज है, चारों के चारों बेस्ट है दोस्तों, ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। इनकी वजह से आपको काफ़ी अच्छे पॉइंट्स मिलने वाले, विकेट कोई भी ले ले इनमें से आपको पॉइंट ज़रूर मिलने वाले। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे और देख लेंगे कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन जैसे कि हमेशा की तरह सबसे सेफेस्ट कैप्टन मैंने बनाया लिविंगस्टोन को, और वाइस कैप्टन मैंने बनाया है, देख सकते हैं इस टीम का मर्चेंट डी लैंग को। जी हाँ दोस्तों, ये दोनों काफ़ी बढ़िया क्रिकेट खेल रहे हैं। लिविंगस्टोन की तो बात ही करना गलत है क्योंकि काफ़ी खतरनाक बैटिंग कर रहे हैं, काफ़ी खतरनाक मोड में बल्लेबाजी कर रहे हैं और हर मैच में खतरनाक स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी कर रहे हैं। तो इनको तो एक टीम ने क्या, एक टीम में तो ज़रूर हम कैप्टन बना सकते हैं। मर्चेंट डी लैंग भी काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, हालांकि कुछ मैचेस में दो एक या दो मैचेस में परफॉर्मेंस डाउन है, लेकिन काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं दोस्तों, और ज़रूर आप इनके साथ भी जा सकते हैं एज अ वाइस कैप्टन। चलिए दोस्तों इस टीम को क्लोज प्रीव्यू करा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आ, मेरे पास कीपिंग में एम शहजाद है। बैटिंग की बात करें तो चार बल्लेबाज है मेरे पास, स्टर्लिंग है, इंग्राम है, ए परेरा है और एम डी एल है। अगर बात करते हैं ऑलराउंडर्स की तो जे ओवरटन को लिया है, लिविंगस्टोन को लिया है। उसके बाद गेंदबाजी में भी मेरे पास काफ़ी सारे ऑप्शन थे तो मैंने उसमें से चार चूज़ किए। शिनवारी को लिया है, मर्चेंट डी लैंग को लिया है, डी ब्रिज को लिया है और आर वॉकर को लिया है। तो काफ़ी ज़बरदस्त टीम है दोस्तों। फिर से इस टीम को मैं आपको लिए कहूँगा कि ये ग्रैंड लीग की टीम है दोस्तों, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके इसे प्लीज़ वेस्ट मत कीजिएगा। तो ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिएगा दोस्तों इस टीम को, क्योंकि ग्रैंड लीग में अगर ये टीम यूज़ करेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा होने वाला। चार बैट्समैन है, चार गेंदबाज है, दो ऑलराउंडर्स है, अच्छा कीपर है आपके पास, तो क्या चाहिए दोस्तों टीम में, यही तो सब चाहिए हमें। अच्छे खासे चारों के चार सभी के सभी प्लेयर, तो ज़रूर आप इसे ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ मत कीजिएगा। अगर आपकी कोई मजबूरी हो या फिर कोई दूसरा कोई कारण हो तो ज़रूर इसे ग्रैंड स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेरा मेरी सलाह रहेगी कि ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा बेटर है। तो दोस्तों वापस बात करते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं लिविंगस्टोन को कैप्टन बनाया, काफ़ी अच्छी बैटिंग कर रहे हैं और काफ़ी ज़बरदस्त खतरनाक स्ट्राइक रेट से बैटिंग करते हैं दोस्तों। दो तीन छक्के तो लगा ही देते हैं हर इनिंग में। उसके बाद अगर बात करते हैं मर्चेंट डी लैंग की, तो ये भी काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी कर रहे हैं और कई मैचेस में इन्होंने ज़बरदस्त गेंदबाजी की है दोस्तों, और ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं एज अ वाइस कैप्टन। तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है, इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं, और दूसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। अगर दूसरी टीम की अगर बात करें तो फिर से मैंने एम शहजाद को लिया है। अगर राजपक्षा या फिर पी सॉल्ट प्लेइंग इलेवन में रहते हैं तो ऑफकोर्स आप उन दोनों में से किसी एक को या फिर दोनों को भी चूज़ कर सकते हैं, लेकिन अभी दोनों मुझे प्लेइंग इलेवन में नहीं दिख रहे हैं तो मैं दोनों को अभी चूज़ नहीं करूंगा, कोई मैं रिस्क नहीं लेना चाहता। फिर से शहजाद को यहाँ पे ले लिया है। अगर बात करते हैं बैटिंग पर, तो बैटिंग में मैंने यहाँ पे एक एक्स्ट्रा बैट्समैन को ले लिया है, बैट्समैन जो है हमारे पास ए परेरा है, पॉल स्टर्लिंग को लिया है। पॉल स्टर्लिंग के बाद एमडीएल को वापस रखा है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, कॉलिन इंग्राम को भी लिया है और यहाँ पे ए डेनियल को लिया है। ये भी काफ़ी अच्छी बैटिंग करते हैं दोस्तों और ज़रूर आपको अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं। ऑलराउंडर की बात करें तो वही दो ऑलराउंडर्स है हमारे पास, लिविंगस्टोन और जे ओवरटन। यहाँ पे आप देख सकते हैं रवि बोपारा, डी शनाका और ये चैम्पर जो है तीनों को प्लेइंग इलेवन में बता रहा है ड्रीम इलेवन, लेकिन प्लेइंग इलेवन में पिछले टीम में शामिल नहीं है ये भी बता रहा है। तो कन्फ्यूजन है दोस्तों यहाँ पे, पता नहीं क्या होगा। लेकिन मैं कहूँगा कि अगर आप टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाएंगे मेरे तो मैं ज़रूर आपको कंफर्म बता सकता हूँ। गेंदबाजी की अगर बात करते हैं तो गेंदबाजी में मैंने मर्चेंट डी लैंग को लिया है, नुआन प्रदीप को लिया है और काफ़ी बढ़िया है दोस्तों दोनों के दोनों। और एडवर्ड्स ने भी काफ़ी अब तक अच्छा परफॉर्मेंस किया है, तो काफ़ी ज़बरदस्त गेंदबाजी भी हमने ले ली है। पांच बल्लेबाज लेने की वजह से हमारे पास बॉलिंग में तीन ही ऑप्शन बचे थे दोस्तों, तो मैंने उन तीनों को अच्छे खासे जो गेंदबाज है सबको ले लिया है। तो अब चलते हैं कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन को। तो मैंने इस टीम का कैप्टन बनाया एम डेवेल को। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस रहा इनका, हर मैच में काफ़ी अच्छा कर रहे हैं दोस्तों, तो ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं as a captain. Vice captain की अगर बात करें तो ए परेरा को वाइस कैप्टन बनाया दोस्तों। ये भी आप सबको पता है काफ़ी कंसिस्टेंसी से, से बैटिंग कर रहे हैं और काफ़ी बढ़िया कर रहे हैं। ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं, इनको ले सकते हैं अपनी टीम में एज ए वाइस कैप्टन, या फिर आप इन उल्टा भी कर सकते हैं कैप्टन परेरा को और एमडीएल को वाइस कैप्टन, लेकिन ज़्यादा अच्छा रहेगा एमडीएल कैप्टन रहे। टीम प्रीव्यू एक बार करा देता हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास एम शिरजाद है कीपिंग में। उसके बाद मैंने पिछले टीम में चार ही बल्लेबाजों को लिया था और चार गेंदबाजों को लिया था, लेकिन इस टीम में मैं लेने वाला हूँ जैसे कि आपको दिखा देता हूँ कि पांच बल्लेबाजों को मैंने लिया है दोस्तों और साथ ही साथ तीन गेंदबाज को लिया है। तो पांच जो बल्ले बल्लेबाज है उसमें से चार तो पिछले टीम में भी थे, Colin Ingram, Paul Stirling, M D L और ए परेरा, लेकिन इस टीम में ए डैनियल को मैंने शामिल किया है दोस्तों। पिछले टीम में हम इनको शामिल नहीं कर पाए थे। ऑलराउंडर्स की बात करें तो वही दो ऑलराउंडर लिविंगस्टोन और जे ओवरटन को हमने वापस ले लिया है। गेंदबाजी में मैंने ऑफकोर्स तीनों दो चेंजेस किए, नुआन प्रदीप को लिया है, हालांकि परफॉर्मेंस थोड़ा डाउन है लेकिन कभी भी अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, अच्छे खासे गेंदबाज है दोस्तों, जरूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। उसके बाद मर्चेंट डी लैंग तो है ही हमारे पास और ए एफ एडवर्ड्स को फिर से इस टीम में शामिल किया है, इन्होंने भी अभी तक अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया है, तो ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो इस टीम को मैं कहूँगा कि दोस्तों आप इस टीम को ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए फिफ्टी फिफ्टी यूज़ कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि ये थोड़ी अलग टीम बनी है दोस्तों, तो ज़रूर आप इसे ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये आप पर छोड़ता हूँ मैं, आपको इसे ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करनी है फिर स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना है, क्योंकि अच्छी खासी टीम है। आप चाहे तो इसे ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, आप चाहे तो इसे स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए दोस्तों दोस्तों इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ।
तीसरी टीम की अगर बात करें तो यहाँ पे मैंने चेंज कर लिया है कीपर, सी बेंजामिन को लिया है, ये भी अच्छे खासा प्लेयर है और दोस्तों, और अच्छी बैटिंग अगर कर देते तो हमें काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। काफ़ी कम लोगों ने इनको चूज़ किया है, एम शिरजाद को काफ़ी ज़्यादा लोगों ने चूज़ किया है और राजपक्षा और पी सॉल्ट को भी काफ़ी लोगों ने चूज़ किया है। लेकिन जैसे ही ये प्लेइंग इलेवन में शामिल रहते हैं, जब टीम घोषित होगी तब तो मैं आपको ज़रूर बताने की कोशिश करूँगा कि आप इनको लीजिए, तो टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। बैटिंग की अगर बात करते हैं तो फिर से पांच बल्लेबाजों के साथ मैं जाने वाला हूँ। Paul Stirling, A Pereira, Colin Ingram, देख सकते हैं Paul Stirling, A Pereira, Colin Ingram के बाद मेरे पास डी बेल ड्रम को मैंने इस टीम में शामिल किया। हालांकि मैं एक का, काफ़ी मतलब परफॉर्मेंस डाउन रहा है उनका, पिछले मेरे ख्याल से एक ही मैच खेले और उसमें भी उन्होंने सात पॉइंट दिए हैं, लेकिन काफ़ी अच्छे बल्लेबाज है दोस्तों, ज़बरदस्त बल्लेबाजी कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इनको भी अपनी टीम में एक, एक आध टीम में ज़रूर शामिल कीजिएगा। एम डी एल को भी हमने वैसे ही रखा है दोस्तों। अगर ऑलराउंडर की बात करें तो यहाँ पे मैं एक ही ऑलराउंडर के साथ जाना चाहूँगा, लिविंग स्टोन के साथ। जी हाँ दोस्तों, लिविंग स्टोन काफ़ी खतरनाक बल्लेबाजी कर रहे हो, काफ़ी खतरनाक मूड में है इस टीम, इस पूरे सीरीज़ में, तो ज़रूर आप इनको नहीं छोड़ सकते, इनको छोड़कर रिस्क नहीं ले सकते। अगर गेंदबाजी की बात करें तो, तो मैंने यहाँ पे चार गेंदबाजों को लिया, मर्चेंट डी लैंग को लिया, मुनाफ पटेल को लिया, पिछली टीम में इनको ले लिया गया था। उसके बाद शिनवारी को भी ले लिया मैंने, का बॉलिंग के साथ साथ बैटिंग भी थोड़ी बहुत करना जानते हैं और कर सकते हैं दोस्तों, समय पड़ने पर अच्छी बैटिंग करते हैं तो ज़रूर इनके साथ जा सकते हैं। और आखिरी जो है डी ब्रिज को वापस लिया दोस्तों। तो सभी के सभी बेस्ट ऑप्शन को यहाँ पे मैंने चूज़ कर लिया इस टीम में और ये टीम भी काफ़ी बेहतरीन बन चुके हैं दोस्तों। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो इस टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन मैंने जैसे कि आप देख पा रहे हैं कॉलिन इंग्राम को और पॉल स्टर्लिंग को बनाया। दोनों के दोनों एक एक साथ ओपनिंग के लिए आते हैं दोस्तों, और ओपनिंग में आकर अगर इन्होंने खतरनाक मूड में अगर खतरनाक स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी कर ली तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। तो इसीलिए मैंने कुछ इस तरह से किया है दोस्तों, तो ज़रूर आप इस तरह से भी कर सकते हैं। चलिए टीम प्रीव्यू करा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आ, मैंने कीपिंग में सी बेंजामिन को लिया, लेकिन उसके बाद पांच बल्लेबाज है मेरे पास, Paul Stirling, C Ingram, Colin Ingram, A Pereira, उसके बाद एम डी एल, और इस टीम में मैंने फिर से एक चेंज कर लिया है, B D B B drum को शामिल किया है। ये भी काफ़ी बढ़िया बल्लेबाज है दोस्तों और अच्छी खासी बल्लेबाजी कर सकते हैं। इसके अलावा मेरे पास यहाँ पे बात करते हैं ऑलराउंडर्स की, तो मैंने यहाँ पे एक ही ऑलराउंडर को लिया है, वो है लिविंग स्टोन। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी खतरनाक बैट्समैन है दोस्तों, ज़रूर आप इन पर इनको किसी भी टीम में नहीं छोड़ सकते। अगर बात करते हैं गेंदबाजी की, तो यहाँ पे मैंने मुनाफ पटेल को भी ले लिया है दोस्तों, पिछले टीम में ये भी शामिल थे और इनको भी एक आध टीम में ज़रूर शामिल करना चाहिए ताकि अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो हमें एक टीम को तो फ़ायदा हो सकता है। शिनवारी को लिया है दोस्तों, बैटिंग तो बॉलिंग तो कर ही सकते हैं, लेकिन अगर ज़रूरत पड़ने पर बैटिंग भी कर सकते हैं। मर्चेंट डी लैंग को लिया है और डी ब्रिज को लिया है। तो इस तरह से काफ़ी ज़बरदस्त टीम है दोस्तों। इस टीम को मैं कहूँगा सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिएगा, क्योंकि ये टीम ग्रैंड लीग के लिए बनी है। ग्रैंड लीग के लिए अगर यूज़ करेंगे तो काफ़ी अलग टीम बनी है दोस्तों, तो ग्रैंड लीग में आपको काफ़ी फ़ायदा होने वाला है, या फिर आप इसकी वजह से ग्रैंड लीग भी जीत सकते हैं। तो मुझे लगता है कि सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा इस टीम को, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिएगा। तो काफ़ी खतरनाक टीम है दोस्तों। कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर बात कर लेते हैं तो मैंने इस टीम का कैप्टन कॉलिंग इंग्राम और पॉलिंग स्टर्लिंग, पॉल स्टर्लिंग को बनाया। जी हाँ दोस्तों, दोनों के दोनों पिछले मैच के पहले का, का दो को किसी भी इनिंग में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पाए थे, लेकिन पिछले मैच में इन दोनों ने काफ़ी खतरनाक इनिंग खेली है दोनों ने, तो ज़रूर आप इनको एक टीम में कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं। साथ ही साथ ये दोनों एक दूसरे के साथ ओपनिंग के लिए आते हैं, तो ओपनिंग में अगर ये खतरनाक साझेदारी कर लेते हैं और दस ही ओवर के मैच है दोस्तों, दस ओवर में खतरनाक बल्लेबाजी, पाँच ओवर भी मैच, दो तीन ओवर भी खेल लेते हैं तो खतरनाक स्कोर होता है दोस्तों। तो ज़रूर आप इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। चलिए दोस्तों, इस टीम को भी क्लोज कर लेता हूँ और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों कि अगर आप इन तीनों टीमों में कुछ भी चेंजेस करना चाहते हैं तो कर सकते हैं दोस्तों। साथ ही साथ आप, अगर आप कैप्टन और वाइस कैप्टन से भी अगर सहमत नहीं तो वो भी चेंज कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। काफ़ी अच्छी टीमें बनी है, काफ़ी भरोसेमंद टीमें बनी है दोस्तों, तो ज़रूर इसी के साथ जाएगा। और कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो मैं आपको टेलीग्राम के ज़रिए ज़रूर बताऊंगा दोस्तों। आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है मैंने टेलीग्राम की, उसे ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए। तो ठीक है दोस्तों, I hope आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया। अगर पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। साथ ही साथ अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो या फिर मेरे चैनल पर नए हैं आप तो उसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।